नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। 16 तारीख यानी आज 15 है और कल 16 तारीख है। कल के दिन जम्मू कश्मीर को अपना मुख्यमंत्री मिलेगा और उमर अब्दुल्ला मुख्यमंत्री की शपथ लेने जा रहे हैं। वहीं पर एक खबर और भी है, जम्मू-कश्मीर से खाली राज्यसभा सीटों को भरने के लिए भाजपा ने भी पूरी तरह से तैयारी कर ली है। कौन-कौन होंगे इस राज्यसभा की सीटों के लिए, किसे नामांकित किया गया है, वो पूरी जानकारी हम आपके समक्ष रखेंगे। बताना चाहिए जम्मू-कश्मीर से राज्यसभा सीट के लिए भारतीय जनता पार्टी के भीतर दौड़ जो है तेज हो चुकी है, जिसमें जम्मू-कश्मीर भाजपा उपाध्यक्ष रविंदर रैना और पूर्व उप मुख्यमंत्री कविंदर गुप्ता और डॉक्टर निर्मल सिंह अग्रणी उम्मीदवार के रूप में उभर रहे हैं। हाल हाल ही में विधानसभा चुनाव को पूरा होने के बाद राष्ट्रपति शासन के दौरान खाली रही जम्मू-कश्मीर की उच्च सदन की सीटों पर अब भर्ती होने की पूरी तरह से तैयारी है। सूत्रों के अनुसार अगर बात करें तो भाजपा के इन तीन वरिष्ठ नेताओं को पार्टी के राज्यसभा में एकमात्र नामांकन के लिए मजबूत दावेदार माना जा रहा है। वहीं पर नौशहरा में अपनी सीट हारने के बावजूद रविंदर रैना के नेतृत्व को हासिल चुनावों में पार्टी के ऐतिहासिक प्रदर्शन का श्रेय दिया गया है। यानी भले ही रविंदर रैना अपनी जो क्षेत्र है, जो अपने विधानसभा क्षेत्र है नौशहरा से भले ही हार गए हों, पर अगर उनतीस सीटें जम्मू जम्मू में अगर भारतीय जनता पार्टी के खेमे में आई हैं तो कहीं ना कहीं इसका श्रेय जो है वो रविंदर रैना को जाता है। जहां भाजपा ने 2014 के चुनावों में 25 सीटों के अपने पिछले रिकॉर्ड को पार करते हुए उनतीस सीटें हासिल की। कांग्रेस और पीडीपी क्रमशः ग्यारह पॉइंट सतानवे प्रतिशत और आठ पॉइंट सतासी के साथ दूसरे स्थान पर है। इस बीच कविंदर गुप्ता और डॉक्टर निर्मल सिंह, जिन्हें हाल ही में विधानसभा चुनाव में टिकट नहीं दिया गया था, उच्च सदन की सीट के लिए दौड़ में बने हुए हैं। पार्टी के अंदरूनी सूत्रों का कहना है कि भाजपा यानी कि आला कमान ने उन्हें महत्वपूर्ण भूमिका देने का आश्वासन दिया है, जिससे यानी कि उन्हें संभावित राज्यसभा नामांकन का संकेत मिल रहा है। निर्वाचित विधानसभा की अनुपस्थिति के कारण जम्मू-कश्मीर से चार राज्यसभा सीटें लंबे समय से खाली हैं, यानी अब वो सीटें भरने जा रही है और जिनमें जो दौड़ है सीटों में राज्यसभा की, इन सीटों पर यानी कि जो अब दौड़ में शामिल हैं उनमें बताना चाहेंगे। सबसे पहले अगर बात करें तो रविंदर रैना है, उसके बाद पूर्व उप मुख्यमंत्री कविंदर गुप्ता है और डॉक्टर निर्मल सिंह इस दौड़ में हैं। अब देखना चाहिए कि इस दौड़ में जिनके नाम हैं क्या उन्हें राज्यसभा में बिठाया जाएगा, वहाँ पर विराजमान किया जाएगा। यानी लंबे समय के बाद, दस साल के बाद जम्मू-कश्मीर की जनता को मौका मिला है, उन्हें अपना मत का इस्तेमाल किया। हम बार बार यही बात करते हैं, अभी भी यही बात करेंगे। क्या लगता है जम्मू-कश्मीर सरकार बनने के बाद, क्योंकि जहां पर भाजपा ने ये कहा था हमारे पास भी एक वीडियो आया, देश के प्रधानमंत्री जी ने 2014 में जब जन सैलाब जनता को संबोधित किया था, उन्होंने कहा था कि मेरी जनता परेशानी क्यों रहे, परेशान। बिल्कुल सत शर्मा भी हैं, बिल्कुल आपने सही कहा, सत शर्मा जी का भी नाम है। फिलहाल सूत्रों के आधार पर जो हम तक खबर इस समय आई है। वहीं पर अगर बात करें तो ये भी देश के प्रधानमंत्री ने कहा था, होमगार्ड जो हमारी इतनी ड्यूटी दे रहे हैं उन्हें हमारी अगर केंद्र में सरकार आएगी तो हम उनके साथ गलत नहीं होने देंगे, उनका उनका अधिकार देंगे। dailywagers की भी बात की थी, पर शायद प्रधानमंत्री जी देश के जिन पर करोड़ों जनता ने उन पर अपना विश्वास जताया, शायद प्रधानमंत्री जी भी कहीं ना कहीं भूल गए कि आपने जो वायदा किया था हमारे homeguards के साथ, हमारे dailywagers के साथ, अन्यों के साथ, वो कहीं ना कहीं वादा ठंडे बस्ते में पड़ गया। अब फिर से केंद्र में तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी। अब भारतीय जनता पार्टी ये कहती थी, प्रदेश अध्यक्ष के अलावा अन्य नेता भी कहते थे, अगर जम्मू कश्मीर में हमारी सरकार बनती है, यानी जम्मू कश्मीर की जनता अगर हमें अपना साथ देती है, तो ज़रूर पहली कैबिनेट में dailywagers का सिग्नेचर किया हुआ डॉक्यूमेंट होगा जिसमें डेली वेजर को राहत मिलेगी। पर वहीं पर जनता ने शायद, dailywagers ने भी शायद प्रचंड, यानी कि अगर बात करें जम्मू की, तो लोगों ने दिल खुले दिल से वोटिंग की बौछार की है। यानी उनतीस सीटें भारतीय जनता पार्टी के खेमे में आई है, अन्य कई तो खाता भी नहीं खोल पाए। तो उसी तरह अगर बात करें तो इसी तरह से कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस ने, नेशनल कॉन्फ्रेंस पर वहाँ की कश्मीर की जनता ने भरोसा जताया। पर लोगों का ये भी कहना है कि जम्मू कश्मीर बंट गया है, यानी अगर बात करें तो जम्मू के लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को विश्वास दिया, कश्मीर की बात करें उन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस पर जता दिया। पर वहीं पर अगर बात करें तो हम ये भी जो, जो उमर अब्दुल्ला भी लगातार कह रहे थे कि हम जो केंद्र के साथ हमारा टकराव जो है वो कहीं ना कहीं जनता के, जम्मू कश्मीर की जनता के मुद्दों को हल करने के लिए सही नहीं है। हम चाहते हैं एलजी मनोज सिन्हा और केंद्र सरकार के साथ मिलकर हम आगे चलें ताकि जम्मू कश्मीर की जनता के जो मुद्दे हैं उन्हें हल किया जाए, ताकि जम्मू कश्मीर की जनता को ऐसी सरकार मिले जो उनकी, उनकी परेशानी को समझे, उन परेशानियों को केंद्र तक लेकर जाए, ताकि केंद्र से भी जम्मू कश्मीर की जनता को राहत मिले। वहीं पर अगर बात करें और उसी के चलते अगर बात करें तो आ, स्मार्ट मीटर का मुद्दा था। स्मार्ट मीटर को लेकर जो अटकलें लगाई जा रही थी, जब भारतीय जनता पार्टी ने भी कहा था कि हम वो कि उन्होंने कहा कि नहीं हटा देंगे अगर हमारी सरकार आती है, पर वहीं पर उमर अब्दुल्ला ने कहा कि अब जो है 200 यूनिट बिजली फ्री मिलेगी, जैसा केजरीवाल जी ने अनाउंसमेंट की थी। और देखते हैं अब आने वाले समय में जो उन्होंने मैनिफेस्टो में रखा था, जो लोग जेलों में बंद हैं उन्हें बाहर, जो पीएसए लगा उन्हें हटाया जाएगा, जिस पर लेकर यानी कि भारतीय जनता पार्टी ने जमकर उन पर कटाक्ष किया। और वहीं पर उसी के चलते शायद वही एक चीज़ थी जिसके चलते जो जम्मू में भारतीय जनता पार्टी को पूरा समर्थन मिला। और वहीं पर डोगरा सीएम की जब बात आई, यानी कि डोगरा सीएम। पर लोगों ने ये कटाक्ष किया कि डोगरा सीएम क्या सिर्फ भाजपा का होगा या अन्य पार्टी का भी होगा, अगर उन्हें जम्मू की जनता, जम्मू कश्मीर की जनता उन्हें उन पर उन पर अपना प्यार निशावर करती है। पर कहीं ना कहीं ये बात जो है शायद कश्मीर की जनता को पसंद नहीं है कि सीएम तो सीएम होता है, अगर जम्मू का हो या कश्मीर, पर जम्मू का ये कहते हैं कि जम्मू का होता तो शायद आज कश्मीर की जनता भी यानी कि अपना जो कमल खिलाते खिलता वहाँ पर। पर जनता जो ये कहती थी, आज कश्मीर की जनता भी कहती है कि 2014 के 5 अगस्त 2019 के बाद जो जम्मू या कश्मीर के हालात में जो एक समानता आई, कश्मीर के हालात में जो सुधार आया, वो कहीं ना कहीं इसका श्रेय भारतीय जनता पार्टी को जाता है। पर उसके बावजूद भी यानी लोगों का व्यवसाय बढ़ रहा है, टूरिज्म टूरिस्ट फिर से जा रहे हैं, आतंकवाद कम हुआ है, लोगों के कारोबार शुरू हो चुके हैं, पर उसी की प्रदर्शन कम हुआ है, पत्थरबाजी कम हुआ है, पर उसी के साथ साथ ये कहें लोगों ने उसके बावजूद भी भारतीय जनता पार्टी को यानी एक भी वहाँ से सीट नहीं दी है। तो क्या लगता है आपको कि हम लोग बढ़ चुके हैं, जम्मू कश्मीर के लोग बढ़ चुके हैं? उम्मीद करते हैं ये जो बांट बांटबाजी जो चल रही है ये ना हो। हमारा जम्मू कश्मीर एक गुलदस्ता है, वो गुलदस्ते की तरह रहना चाहिए। हमारे देश की सभ्यता है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब एक गुलदस्ते की तरह रहते हैं। और जो हमारे देश की सभ्यता हमें हमारे देश ने सिखाया, और देश में बल्कि विदेशों में भी हमारे भाईचारे, प्यार और खलूस के चर्चे हैं। हम उम्मीद करते हैं जो नई सरकार है, जो अब नई सरकार बनने जा रही है, नेशनल कॉन्फ्रेंस के उमर अब्दुल्ला होंगे हमारे जम्मू कश्मीर के नए सीएम। उम्मीद करते हैं जम्मू कश्मीर को बांटा ना जाए, जम्मू और कश्मीर को साथ लेकर चला जाए। और शिवम केशव जी कह रहे हैं टमाटर 120 रुपये हो गए हैं। बिल्कुल महंगाई इन्फ्लेशन हो रही है, महंगाई बढ़ती जा रही है। और पर क्या कहें भाई, ये भी हम कहेंगे कि लोगों को इससे कोई दिक्कत नहीं है, हमारे लोगों को कोई दिक्कत नहीं। वो कहते हैं कोई बात नहीं, राष्ट्रवाद के इतना तो करना पड़ेगा ना, थोड़ी सी अगर आप महंगाई सह लेते तो फिर कौन सी बात है, और थोड़ी सी बेरोज़गारी सह लेते हैं तो इसमें कौन सी बात है। क्योंकि जनता खुद चुनती है अपने लोगों को, जनता खुद अपने नेताओं को चुनती है, उसमें हमारा या आपका किसी का दोष नहीं है। जिसको जनता चुन चुनेगी वही उसके सर पर ही ये जीत का ताज होगा। फिलहाल ये बड़ी खबर जो आ रही है कि अब भारतीय जनता पार्टी की जो दो राज्यसभा की सीटें जो खाली हैं, यानी कि खाली सीटों पर अब भरने के लिए पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी तैयार है। और इस दौड़ में कौन-कौन है, इस दौड़ में कई ऐसे जो नाम हमारे तक आ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रैना है, पूर्व उप मुख्यमंत्री कविंदर गुप्ता है, डॉक्टर निर्मल सिंह। फिलहाल ये जो सूत्र हमें बता रहे हैं, बाकियों की हो सकता नाम है, पर ये दौड़ में है। उसी के चलते हम एलजी मनोज सिन्हा जी से अपने जो भाई हैं, अपने जो भाई हैं जो Fire एंड emergencyservices के जो हमारे एस्पिरेंट्स हैं, एलजी मनोज सिन्हा जी, आपने काफ़ी उन्हें बच्चों को आश्वासन दिया और बच्चों ने आप पर विश्वास भी किया है।
प्लीज़ उनकी रिपोर्ट को लाइए। क्या लगता है कि उस रिपोर्ट में ऐसा क्या है जो बाहर लाने से डर रहे हैं? अगर सच है तो दुनिया के सामने आ जाए ना। फायर एंड इमरजेंसी पिछले आठ साल से उन बच्चों ने सड़कों पर अपने रोज़े रखे, सड़कों पर माता रानी के नवरात्रे रखे। उसके बाद भी भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने उन्हें कहा कि हो जाएगा। उसके बाद अतुल डुल्लू जी ने भी उन्हें आश्वासन दिया कि रिपोर्ट हो चुकी है सबमिट, एलजी मनोज सिन्हा के पास पहुंच चुकी है। अब आगे रिपोर्ट में क्या है हम नहीं जानते। क्या लगता है किसी को बचाने का प्रयास किया जा रहा है? क्या लगता है ऐसे नाम हैं जिन्हें अगर सामने ला, लाया तो जनता की नाराज़गी का सामना करना पड़ेगा? या कौन है ऐसे ला लोग जो बड़े ही पावरफुल हैं, जो नामों को उस रिपोर्ट को बाहर आने से मना कर रहे हैं? हम फिर से उम्मीद करते हैं। बिल्कुल Shivam Keshav ji, old age pension का पहले ही कह दिया भाजपा ने कि उन्हें तीन हज़ार रुपया पेंशन मिलेगी, पर जब वो लोग सड़कों पर होते हैं, अभी भी अगर बात करें तो ये केंद्र सरकार खुद कहते हैं कि ये इनके भाजपा मंत्री कि कुछ भी लेना होगा वो तो केंद्र से मिलेगा, तो फिर केंद्र शासित प्रदेश में केंद्र से मिलना था तो लोग जब हमारे हैंडीकैप भाई सड़कों पर थे तब क्यों नहीं दिया? ज़रूरी इलेक्शन आने के बाद ही इलेक्शन में ही मैनिफेस्टो तैयार होते हैं, तो पहले वो काम क्यों नहीं करते, चाहे कोई भी पार्टी हो। हम उम्मीद करते हैं अपनी जो आने वाली सरकार है कि जम्मू कश्मीर के लोगों की जो परेशानियां हैं उन्हें समझे, उन्हें केंद्र तक रखें। और जनता जो हमारी खास कर सबसे बड़ी मार जो इस बार पड़ रही है, स्मार्ट मीटर की मार पड़ी है, भले ही चोरी बिजली चोरी की बचत हुई हो, पर जो लोग गरीब लोग हैं जिनका अगर एक ये कहेंगे कि पंखा होगा, बल्ब होगा, उनका दो दो हज़ार पाँच पाँच हज़ार वो कहाँ से किराया दे दें। अब देखने वाली बात है क्या विपक्ष में ऑब्वियसली अब भारतीय जनता पार्टी होगी। अब देखना है कि भारतीय जनता पार्टी अपनी विपक्ष का रोल किस मजबूती के साथ निभाएगी। अगर कोई भी मुद्दा होगा, देखने वाली बात तो ये होगी, क्योंकि अब आए दिन आप देखेंगे अब जो काम रुके थे लोगों के, जिनके काम नहीं हो पा रहे, वो तो सड़कों पर उतरेंगे ही, ठीक है। तो उसी लिए देखना है कि बा, क्या भारतीय जनता पार्टी किस तरह से प्रदर्शन कर पाएगी। क्या अगर केंद्र ने कोई मसले नहीं हल क्या अपनी अपनी ही केंद्र में सरकार के खिलाफ प्रदर्शन होगा? क्या लगता है आपको आने वाले समय में हमारी जनता जितनी भी, प्लीज़ आप अपने कमेंट, अपने गणेश शर्मा जी, मेरा कमेंट भी पढ़ो मैडम जी। चलिए मैं फिर अपना पेज ही खोल लेती हूँ, जब अपना ऑफिशियल पेज खोल के ही बताते हैं आपको जनाब। इस तरह से दूर से दिखता नहीं है क्योंकि काफ़ी दूर है हमारे कमेंट्स, एक आते जाते रहते हैं, दिखते हैं। चलिए आप कमेंट्स की तरफ भी हमने अपनी जनता के देख लेते हैं। गणेश जी, विनोद राजेश शर्मा जी का एलजी के हाथ में पान। राजेश जी ऐसी बातें हम नहीं कहेंगे, आफ्टर ऑल एलजी हैं, हमें हमारा हमें हर एक का सम्मान करना चाहिए, चाहे वो किसी भी क्षेत्र से हो, किसी भी वहाँ हो तो आए तो वैसे वो हमारे जम्मू कश्मीर के हैं ना, अपने यानी देश के हैं ना, हिंदुस्तान के अंदर ही आते हैं, तो हमें ऐसी चीज़ें नहीं करनी, हमारी सभ्यता है। अरे मैम क्या बोल रहे हैं, वेरीफाई होगा है हैंडीकैप्ड पर्सन वालों का।
वेरीफाई होगा। बिल्कुल जो है वो तो होगा ही। फिलहाल मेरा कमेंट भी पढ़िए गणेश जी, जय माँ बावे वाली, जय माता दी। विक्की शर्मा जी, बत्तीस सौ, राजेश शर्मा, बत्तीस सौ सफाई कर्मचारी पक्के करो। बिल्कुल हमारे वो सफाई कर्मचारी है, जब भी हमारे देश पर आपदा आई है, जम्मू कश्मीर पर आपदा आई है, उन्होंने बढ़ चढ़ कर अपनी जानों की परवाह किए बगैर उस आपदा को ख़त्म करने में बड़ा काफ़ी योगदान दिया। सीरज जान बीजेपी जिंदाबाद। सीरज जी आपके लिए कोई भी हो, आपकी मर्जी है जो भी कहें। रवि जाट thanks ma'am fire emergency की बात करने के लिए। रवि जी धन्यवाद। कि, कि शिवम कैसे आज J and K state centre contractual dailywagers Anganwadi Ashaworkers पहल पर परमानेंट करने के लिए centre government based labour law implement करना चाहे ज़रूर है। बिल्कुल है। dailywagers की बात करो, भारद्वाज भारद्वाज जी बिल्कुल, बी ए चौधरी जी मैम सब आशा आशा होगा, हिंदू मुस्लिम सब साथ में, धन्यवाद। भारत मेहरा बीजेपी जिंदाबाद। जी जी आप कहिए जो आपको अच्छा लगता है। राजेश संग्रह एलजी का यूपी भेजो। पृथ्वी सिंह मनहास Anganwadiworkers की आवाज़ उठाओ। बिल्कुल आंगनवाड़ी वर्कर भी काफ़ी देर से ये बेचारे प्रदर्शन कर रहे हैं, हमारा काम है आपकी आवाज़ को आगे रखना। अ, मीर मंजूर जी हिंदी पढ़ा नहीं आता है, पढ़ना नहीं आता है। चलिए आप सुन तो सकते हैं ना, अगर पढ़ना नहीं आता जो हम बोल रहे हैं वो आपके कानों तक तो ज़रूर पहुंच रहा होगा। मीर मंजूर जी। अविनाश शर्मा जी एमपीआरएस कौन होगा, ये समझ नहीं आ रही क्या लिख रहे हैं। सनी डोगरा जय माता दी जी। मंजीत सिंह जी एसपीओ की बात करो, बिल्कुल हमारे एसपीओ भाई का भी बड़ा योगदान है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने में, आतंकवाद को ख़त्म करने में, तो उनके लिए भी उनके मसले भी हल होने चाहिए। मोहम्मद इकबाल बीजेपी का सवाया, बिल्कुल नहीं मोहम्मद इकबाल जी, हम तो नहीं कह सकते ये चीज़, पर बीजेपी ने जम्मू में उनतीस सीटें हासिल की है। भले ही कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस ने जो सरकार बनाने जा रही है, दोनों को मिला है, या जम्मू से उनको प्यार मिला है, कश्मीर से उनको मिला है। सन्नी डोगरा जय माता दी। आशीष कुमार जम्मू वालों, जम्मू-कश्मीर वालों के काम होने चाहिए और सबके मसले हल, बिल्कुल सर। और एक कुछ दू डेली वेजर की बात पूछो मैम जम्मू लीडरों से, बिल्कुल जब भी मैं मिलूंगी ज़रूर पूछूंगी। शिवम केशव पंचायत घर में दो बार रजिस्टर पे नाम लिखा पीएम आवास योजना में नहीं आया। शिवम जी प्लीज़ आप डिटेल भेज दीजिएगा हमें। प्रिंस गौर से इंडियन नेशनल काउंसिल चलिए उसके बाद मैडम जय माता दी। कुलदीप सिंह जी बहन जी से आपके दिल से धन्यवाद, धन्य कुलदीप सिंह जी धन्यवाद आपका। शबीर अहमद मैडम जी आप सच्ची और अच्छी खबर देते हो, धन्यवाद शबीर अहमद जी। Surjeet Singh Rajput ji good news ma'am, love love you, धन्यवाद भाई सुरजीत जी। Ravi Sharma ji justice for home guard, बिल्कुल हमारे homeguards जो सत्ताईस सौ रुपये लेते हैं उनका तो होना चाहिए। हमारे पास वीडियो भी जो प्रधानमंत्री जी ने वादा किया। homeguards की बात करो, बिल्कुल हमारे जितने भी हमारे भाई भाई हैं बहनें हैं जो बेरोजगार हैं उन्हें रोजगार मिलना चाहिए। जो डेली वेजर है, होम गार्ड है, एस पी है, रहबरे खेल रहबरे जंगलात है, Ashaworkers है, Anganwadiworkers है, सबके मसले हल होने चाहिए। Fire emergencyservices की रिपोर्ट आनी चाहिए। एज रिलैक्सेशन सबसे बड़ा मुद्दा है। हम सरकार से अब ये कहेंगे एज रिलैक्सेशन ज़रूर हमारे युवाओं को मिलनी चाहिए कि दस साल से, पिछले दस साल से जो आठ दस साल से पोस्टें नहीं निकली हैं उन बच्चों का कोई कसूर नहीं जो ओवर एज हो गए हैं। तो अगर कोई भी पोस्ट अगर आप निकालते हैं तो प्लीज़ अब एज रिलैक्सेशन ज़रूर रखिएगा। फिलहाल क्या कहना आपका इस वीडियो को देखकर? अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें ज़रूर दीजिएगा और अपना प्यार आशीर्वाद इसी तरह से हम पर, Dainik Shiv Times पर बरसाते रहिएगा, ताकि हम आपके लिए और अच्छा और बेहतर करने का प्रयास करें। जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।